नमस्कार शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम भारतीय दर्शन के कोड संख्या तीन सौ सैंतालीस, पुस्तक दो, पाठ चौदह, अध्यास कारण विचार के भाग एक पर चर्चा करने जा रहे हैं। अब तक हमने जाना कि अध्यास का स्वरूप क्या है, अध्यास का लक्षण क्या है, अध्यास के कितने भेद हैं। अब हम जानेंगे अध्यास अर्थात भ्रम होता कैसे है, उसकी क्या प्रक्रिया है, यह जगत ब्रह्म से कैसे अभिव्यक्त होता है। इसके लिए हमें अध्यास के कारण विचार नामक पाठ का अध्ययन करना अत्यावश्यक है। इस जो पाठ है इसका उद्देश्य क्या है, हम इस पाठ के अध्ययन के माध्यम से यह जानेंगे कि अद्वैत वेदांत की ज्ञान प्रक्रिया किस प्रकार होती है, अद्वैत वेदांत में जो कॉग्निशन प्रोसेस है उसका किस प्रकार निरूपण किया गया है। अध्यास की प्रक्रिया का ज्ञान प्राप्त करेंगे कि जिस प्रकार ज्ञान प्रक्रिया होती है उसी प्रकार अध्यास की प्रक्रिया भी होती है, तो वह प्रक्रिया क्या है। साथ ही हम जानेंगे भारतीय दर्शन के ब्रह्म संबंधी सिद्धांतों को, जिसका निरूपण आचार्य शंकर ने अध्यास भाष्य में किया है। पांच प्रकार के ब्रह्म के सिद्धांत हैं जिनको पंचख्याति कहते हैं। उस पंचख्याति का ज्ञान हम इस पाठ के अध्ययन में जानेंगे। अध्यास का कारण क्या है, अध्यास क्यों उत्पन्न होता है, तो उस अध्यास के कारण का भी ज्ञान हम इस पाठ के अध्ययन से जानेंगे। साथ ही हम यह जानेंगे कि यह जो आध्यात्मिक जगत है यह ब्रह्म का विवर्त है या परिणाम है। यदि यह परिणाम है तो किसका परिणाम है, यदि यह विवर्त है तो किसका विवर्त है। और यह जो शब्द हम प्रयोग कर रहे हैं परिणाम और विवर्त, ये क्या है। अद्वैत वेदांत की ये दोनों जो कारण सिद्धांत हैं, परिणामवाद और विवर्तवाद, इसको भी हम यहाँ जानेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं कि अद्वैत वेदांत की ज्ञान प्रक्रिया क्या है। अद्वैत वेदांत में जब हम कहते हैं कि किसी भी वस्तु का ज्ञान तो वह किस प्रक्रिया के माध्यम से होता है। सबसे पहले हम जानते हैं कि प्रमा क्या है। अनधिगत अबाधितार्थ विषयक ज्ञानत्वम, अर्थात ऐसा विषय जो पूर्व में ज्ञात न हुआ हो। अबाधित ऐसा विषय जो दूसरे प्रमाण से सिद्ध नहीं होता हो, अर्थात दूसरे प्रमाण से बाधित न होने वाला हो, ऐसा विषय जिस ज्ञान का है वह प्रमा कहा जाता है। उदाहरण के लिए जब हमने किसी घड़े को देखा और हमने कहा अयम घट है, यह घड़ा है, तो यह जो ज्ञान है यह प्रमा है। क्यों प्रमा है? क्योंकि घड़ा जो विषय है वो अनधिगत है, अर्थात हमने पहले नहीं जाना, जब हम जानना चाह रहे थे तभी हमने जाना, तो वह नवीन है, अनधिगत है, पहले पूर्व में नहीं ज्ञात है। दूसरा, घड़े को हमने छू लिया, घड़े से हमने पानी पी लिया, इसलिए यह ज्ञान किसी अन्य प्रमाण से बाधित नहीं है। तो ऐसा ज्ञान जो अनधिगत हो, अर्थात पूर्व में प्राप्त नहीं किया गया हो, दूसरा अबाधित हो, तो वह ज्ञान जो है वो प्रमा कहलाता है। यहाँ अनधिगत और अबाधित इन दोनों पदों की क्या सार्थकता है? अनधिगत का मतलब जो ज्ञान पूर्व में प्राप्त नहीं किया गया हो। यह पद स्मृति के वारण करने के लिए प्रयुक्त हुआ है, अर्थात स्मृति को हटाने के लिए प्रयुक्त हुआ है। प्रमा की कैटेगरी में स्मृति को दूर करने के लिए किया गया है। स्मृति में जो ज्ञान होता है वह अधिगत होता है, अर्थात स्मृति हमेशा उसी विषय का उपस्थापन करती है जो विषय पहले से विद्यमान है, उसी का स्मरण हमें होता है। जैसे उदाहरण के लिए हमने दिल्ली में देवदत्त नाम के व्यक्ति को देखा और हमको स्मरण हो गया यह तो मुंबई में मिला हुआ देवदत्त ही है। तो देवदत्त चूंकि पहले से ही विद्यमान है और वह मुंबई में भी था, तो यह अनधिगत नहीं हुआ, अर्थात यह नया ज्ञान नहीं है, यह तो पहले से ही हमको पता है, हम देवदत्त के विषय में पहले से ही जानते हैं, बस उसकी स्मृति मात्र हुई है। तो अनधिगत शब्द स्मृति के वारणार्थ प्रयुक्त हुआ है, उसको प्रमा की कैटेगरी में नहीं शामिल करने के लिए प्रयुक्त हुआ है। इसी प्रकार अबाधित, अबाधित का मतलब है कि ऐसा ज्ञान जो दूसरे उत्तरक ज्ञान से, अर्थात बाद के ज्ञान से अथवा दूसरे प्रमाण से मिथ्या सिद्ध होता हो या बाधित होता हो। उदाहरण के लिए आपने समुद्र तट पर आप जा रहे थे और आपने सीप को देखकर चांदी समझ ली, और जब सीप को आपने चांदी समझी और आपने जब सीप को उठाया और देखा यह तो सीप है, यह तो चांदी नहीं है, तो सीप के ज्ञान से चांदी का जो ज्ञान था वो निवृत्त हो गया, उसका नाश हो गया। तो जो चांदी का जो ज्ञान है, रजत का जो ज्ञान है, वो सुक्ति के ज्ञान से बाधित हो गया, अर्थात प्रत्यक्ष प्रमाण से वह बाधित हो गया। अब यह ज्ञान होता कैसे है? आपने कहा घड़े का जो ज्ञान है वो प्रमा है। अब ज्ञान होता कैसे है? मनुष्य को ज्ञान किस प्रविधि के माध्यम से होता है? तो अद्वैत वेदांत में इसका उत्तर है तड़ागोदक न्याय से। तड़ाग कहते हैं तालाब को, उदक कहते हैं जल को। तालाब के जल के न्याय के माध्यम से। कैसे? जैसे तालाब का पानी छेद से निकल करके खेत में प्रवेश करता है तथा खेत के समान त्रिकोण और चतुष्कोण इत्यादि जो क्यारियाँ हैं उनका आकार ले लेता है। कहने का आशय है कि आपने कभी सिंचाई करते हुए ये किसान को देखा होगा, वो तालाब से जब पानी अपने खेत में लाता है तो खेत में कई क्यारियाँ बना देता है। तो वह जो तालाब का जल है या वह जो झील का जल है अथवा कोई टैंक का जो जल है, वो टैंक का जल नालियों के माध्यम से प्रवाहित होता हुआ खेतों में जाता है और खेतों में जाकर के जो उसने क्यारियाँ बनाई हुई होती है, जो उसने त्रिकोण और चतुष्कोण आकार में, त्रिभुज और चतुर्भुज के आकार की जो वहाँ पर उसने एक डिज़ाइन बनाई हुई होती है, उसमें जाकर के वह जो तालाब का जल है वो उस आकार का हो जाता है। यथा तत्र यथा तड़ागोदकम छिद्रान निर्गत्य कुल्यात्मना केदारान प्रविश्य तद्वदेव चतुष्कोणाद्याकारं भवति। जैसे तड़ागोदकम, तालाब का जल छिद्रान निर्गत्य, छिद्रों से निकल करके कुल्यात्मना केदारान प्रविश्य की नाली के माध्यम से केदारान प्रविश्य अर्थात खेत की क्यारियों में प्रवेश करके त्रिकोण और चतुष्कोण वाला हो जाता है। उसी प्रकार जो अंतःकरण है वो इंद्रिय रूपी छिद्रों से बाहर निकल करके जहाँ विषय होता है वहाँ जाता है और उसके आकार का हो जाता है। तथा तेजसम अंतःकरणमपि चक्षुरादि द्वारा निर्गत्य घटादि विषय देशम गत्वा घटादि विषयाकारेण परिणमते। अर्थात जो अंतःकरण है, अंतःकरण क्या है? मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार, इसके साथ आत्मतत्व जो है, जैसे आपने घड़े को देखा तो आपकी आँख के माध्यम से मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार जो है वो आत्मा के साथ संयुक्त होता हुआ आपकी आँख के माध्यम से घड़े तक पहुँचता है और उस घड़े का आकार धारण कर लेता है। यह जो व्यापार है इसी को वृत्ति कहते हैं, इसी को व्यापार कहते हैं, चित्त वृत्ति, यही व्यापार है। और इस प्रक्रिया के माध्यम से ही व्यक्ति को ज्ञान होता है। यह आज के समय में, आज की जो संज्ञानात्मक प्रक्रिया है, आज मॉडर्न साइंस में जिसको हम कॉग्निटिव प्रोसेस कहते हैं, अद्वैत वेदांत का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन कही जा सकती है। और इस पर रिसर्च की भी काफ़ी आवश्यकता है कि कॉग्निशन प्रोसेस किस तरह से अद्वैत वेदांत में बताई गई है। अब हमको जब ये ज्ञान होता है तब यह क्यों होता है? क्योंकि चैतन्य जो है वो तीन प्रकार का कहा गया है। एक होने पर भी चैतन्य एक है, पर जो ही उपाधि परिवर्तित होती है वह तीन प्रकार का हो जाता है। उदाहरण के लिए हमने अभी बताया था कि जो चैतन्य है वो अंतःकरण के माध्यम से क्या करता है? गड़े तक पहुँचता है, तो घड़े के आकार वाला हो जाता है। तो घट पट आदि विषयों से अवच्छिन्न जो चैतन्य है उसको हम कहते हैं विषय चैतन्य। क्या कहते हैं? विषय चैतन्य। दूसरा है अंतःकरण के व्यापार से जो अवच्छिन्न चैतन्य उसको हम कहते हैं प्रमाण चैतन्य। अर्थात मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार, इनका जो व्यापार है, इनका व्यापार क्या है? मन। मन का व्यापार है स्मरण करना, अंतःकरण स्मरण वृत्ति चित्तम। तो एक तो हो गया मन, एक होता है बुद्धि, निश्चयात्मिका अंतःकरण वृत्ति बुद्धि, ठीक है। चित्त संस्मरणात्मिका अंतःकरण वृत्ति, और अहंकार क्या है? अभिमानात्मिका अंतःकरण वृत्ति। तो ये जो चारों जो इनके व्यापार है, इनसे जो आत्मतत्व परिसीमित हो जाता है उसको हम कहते हैं प्रमाण चैतन्य। तीसरा जो चैतन्य है वो है प्रमातृ चैतन्य, अर्थात मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार, इनसे जो अवच्छिन्न चैतन्य है, इनसे जो सीमित चैतन्य है जीव, वो प्रमाता हो गया। तो तीन प्रकार के चैतन्य हुए। एक तो हमारे अंदर विद्यमान है अंतःकरण से अवच्छिन्न चैतन्य, मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार से परिसीमित चैतन्य जो प्रमाता है, अंदर बैठा हुआ है। और वही जब आंख के माध्यम से मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार की वृत्ति के माध्यम से बाहर जाता है तो इसको हम कहते हैं क्या? प्रमाण चैतन्य, क्योंकि ये प्रमाण के माध्यम से हमको ज्ञान होता है। फिर जब वो घड़े तक जाता है और घड़े का आकार जब वो धारण कर लेता है, जब वो कप के पास जाता है, कप का आकार धारण कर लेता है, तो ये जो घटपट आदि विषयों से अवच्छिन्न जो चैतन्य है उसको हम कहते हैं विषय चैतन्य। जब ये तीनों एक हो जाते हैं, जब ये तीनों चैतन्य एक हो जाते हैं, रेखा चित्र में हम देख सकते हैं विषय चैतन्य, प्रमात्र चैतन्य और प्रमाण चैतन्य, जब ये होता है तब हमको प्रत्यक्ष प्रमाण होती है, तब हमको ज्ञान होता है। ये अद्वैत वेदांत का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि कॉग्निटिव प्रोसेस को ये बताया कि चैतन्य का, कॉन्शियसनेस का क्या कंट्रीब्यूशन है वस्तु को जानने में। अब हम अध्यास की प्रक्रिया को देखते हैं कि अध्यास कैसे होता है। अध्यास अर्थात भ्रम। इसको हम एक उदाहरण से देखते हैं कि हम बीच पर जा रहे हैं, समुद्र तट पर हम जा रहे हैं, हमने सीप देख ली, तो सीप सीप जब देखी उसमें हमको चांदी का भ्रम होता है। वो ये किस प्रक्रिया के माध्यम से होता है? तो जो अंतःकरण है वो आंख के माध्यम से सीप तक जाता है, और किस आंख के माध्यम से जाता है? काच कामलादि दोष युक्त आंख। आंख में एक दोष होता है जिसको हम कहते हैं काच कामलादि दोष। तभी तो हमको सीप में रजत का भ्रम होगा। यदि हमारी आंख बिल्कुल परफेक्ट है, हमारी आंख बिल्कुल सही है, तो हमको कभी भी सीप में चांदी का भ्रम नहीं हो सकता। अतः अंतःकरण जो है वो काच कामलादि दोष युक्त आंख से सीप तक जाती है। तब हमको ज्ञान होता है इदम किंचित, अरे यह तो कोई वस्तु है। तब तक हमको कभी चांदी का ज्ञान नहीं होता। पहला जो हमको ज्ञान होता है वो होता है इदम किंचित, यह कुछ है, ऐसा सामान्य ज्ञान होता है। फिर क्या होता है कि आपको चांदी का चमकीलापन और सीप का जो चमकीलापन है उसमें सादृश्य का ज्ञान होता है, सिमिलरिटी। इन दोनों के अंदर सिमिलरिटी आपको नजर आती है, सीप के अंदर और चांदी में, शुक्ति में और रजत में, दोनों में आपको चाक चिक्यादि सादृश्य का ज्ञान होता है। और तब क्या करती है अविद्या अर्थात माया, अज्ञान क्या करती है, रजत का संस्कार पैदा करती है। आपको याद दिलाती है कि अरे यह जो चमकने वाली वस्तु है यह चांदी हो सकती है। और तब फिर आपको ज्ञान होता है इदम रजतम, अरे यह तो चांदी है। और उसको उठाने के लिए आप प्रवृत्त भी हो जाते हो, पर उठाने के बाद पता लगता है यह तो चांदी है ही नहीं। तो इस प्रकार यह भ्रम की प्रक्रिया अध्यास की प्रक्रिया होती है। अब यहाँ पर हमको कारण क्या क्या देखने को मिले। एक तो पहला कारण था काच कामलादि दोष। यदि आपकी आंख बिल्कुल परफेक्ट है, आपकी आंख में कोई दोष नहीं है, तो आप सीप को तुरंत पहचान लोगे, पर आपकी आंख में दोष था काच कामलादि दोष, तो पहला कारण तो ये हो गया। दूसरा है चाक चिक्यादि सादृश्य, कि सीप को देखकर आपको कभी घड़े का ज्ञान नहीं होगा, क्योंकि घड़ा जो है वो चमकीला नहीं होता, चांदी चमकीली होती है। तो चाक चिक्यादि सादृश्य ज्ञान दूसरा कारण हो गया। तीसरा कारण हो गया रजत का संस्कार अर्थात स्मृति, आपको याद आया चांदी है जो इस तरह से चमकती है। और जो चौथा कारण है वह अविद्या, क्योंकि बिना अज्ञान के, बिना अविद्यात्मिका शक्ति के यह अज्ञान हो ही नहीं सकता। इस प्रकार शुक्ति जो है वो रजताकार रूप में परिणित हो जाती है अध्यास के माध्यम से, अविद्या के माध्यम से। इस प्रकार हमने जाना कि अध्यास अथवा भ्रम की प्रक्रिया क्या है, ज्ञान की प्रक्रिया क्या है, और इस ज्ञान की प्रक्रिया में अध्यास अपना योगदान किस प्रकार से कर रहा है। अद्वैत वेदांत का यही एक स्टाइल है कि वो जगत के भ्रम के माध्यम से इस संसार के भ्रम को बताना चाह रहा है, और यह हमारे शास्त्रों में भली प्रकार से अनुसूत है। स्वयं भगवान शंकर रामचरितमानस में पार्वती को कहते हैं कि उमा कहूँ मैं अनुभव अपना, सत हरि भजन जगत सब सपना। This world's like a dream, यह विश्व एक स्वप्न के समान है। तो जब हम इस अध्यास को जानेंगे तभी हम इन शास्त्रों के ज्ञान को हम जान सकते हैं। आशा करता हूँ कि अद्वैत वेदांत में प्रमा की स्थिति को, अद्वैत वेदांत में ज्ञान की स्थिति को, ज्ञान की प्रक्रिया की दृष्टि को और अध्यास की प्रक्रिया को आप सभी शिक्षार्थी भली प्रकार से समझ गए होंगे। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।